मैसूर शहर में एक आदमी था, लोग उसे एक तरह का भूत भगाने वाला या तांत्रेक मानते थे, इस आदमी ने बोतलों में भूत बंद करके रखे हैं, तो मैं उससे दोस्ती करने लगा, मैंने सोचा एक बोतल चुरा लूँगा, क्योंकि मुझे वाकई भूत देखना था सद्गुरु आप कहानियों के बारे में बात कर रहे थे, तो हम बाचीत कर रहे थे और हम सहमत थे कि जब हम छोटे थे, तब हमने जो सबसे अच्छी कहानिया सुनी, अपने परिवार वालों से, या अपने दादा-दाधी से, अपने दोस्तों से, अपने बड़ों से, वे चोटे बच्चे थे, हमें डर्ना अच्छा लगता था. फिर भी हम वो भूतों की कहानिया सुनना चाहते थे. सारी कहानियों में से ये बच्चों की पसंदीदा कहानिया होती हैं. क्या आप भूतों का कोई किस्सा सुनाना चाहेंगे? अफ पहाडों में आपकी यात्राओं के दोराने ऐसा कुछ हुआ था ये मुझे वाकई परिशानी में डालने वाला है देखिए आपको भूतों की कहानिया सुनाने का मकसद आपको डराना नहीं था बलकि आपको रॉंग्टे खड़े कर देने वाला अनुभव देना था एक बार लुईसियाना राज्य में एक नाई की पूरी दुकान हर किस्म की हॉरर कॉमिक्स और भूतों की कहानियों से भरी हुई थी और हर तरह की सिर्फ वैसी चीज़ें कोई अख़बार या मैगजिन नहीं सिर्फ यही चीज़ें तो एक दिन किसी ने नाई से पूछा आपने अपनी पूरी दुकान को सिर्फ ऐसी कहानियों से क्यूं भर रखा है क्या तुम्हारे पास कुछ और नहीं है स्टाइल के बारे में, फैशन के बारे में, कुछ नहीं सिर्फ भूतों की डराने वाली कहानिया आखिर क्यों उसने कहा देखिए, मेरा काम ऐसा है कि अगर किसी के बाल खड़े हुए हों, तो काम आसान हो जाता है तो पूरा मकसद आपको रॉंग्टे खड़े करने वाला अनुभव देना था ना कि आपको डराना और मैं बताना चाहता हूँ कि मैं इससे बहुत आकर्शित हुआ था मैसूर शहर में एक आदमी था जो मैसूर सिटी कॉर्परेशन में एक अधिकारी भी था लेकिन लोग उसे एक तरह का भूत भगाने वाला या तांत्रिक या वैसा कुछ मानते थे मैं हमेशा वैसी चीज़ें खोजता रहता था तो किसी ने मुझसे कहा इस आदमी ने बोतलों में भूत बंद करके अपने पूजा स्थल, कारिशाला या ऐसी किसी जगे रखे हैं तो मुझे वहाँ जाना था पर उसने शुरू में हमें इजाज़त नहीं दी पर मैं अड़ा रहा फिर वो मुझे अंदर ले गया और उसने कई बोतले दिखाई उसने कहा इसमें ऐसा भूत है, ये एक औरत है, ये एक आदमी है मैंने गोर से देखा मुझे आदमी ये औरत नहीं दिखे मुझे ढखकन लगी, पारदर्शी बोतले ही दिखी तो मैं उससे दोस्ती करने लगा मैंने सोचा एक बोतल चुरा लूँगा क्योंकि मुझे वाकई भूत देखना था क्योंकि मैंने बहुत सारी चीजें सुन रखी थी बहुत सारी बातें जबरदस्त किस्म की कहानिया इसने मुझे और ज़दा उच्सुक बना दिया इसने मेरे रोंग्टे खड़े नहीं किये और नहीं मैं डरा बलकि मैं और ज़दा उच्सुक बन गया मैं लगातार कई महीनों तक हर रात शम्शान में बिता चुका था क्योंकि मैं देखना चाहता था तो लोग आते थे मुर्दे को जलाते थे और जब लकडियों में शव जलते हैं तो ये 4-5-6 घंटों तक जलते हैं लोग वहां घंटे, डेड़ घंटे ठहरते हैं फिर उन्हें और भी काम होते हैं वे लोग रोते हैं, सुबकते हैं और फिर वहां से चले जाते हैं आमतोर पर होता ये है कि जब आग जलती है क्योंकि हर चीज में खर्च का पहलू भी हमेशा होता है अगर वे जादा देर जलने के लिए काफी लकडी नहीं लगाते तो जब शव का बाहरी हिस्सा जलता है तो सबसे पहले गर्दन जल जाती है क्योंकि वो सबसे पतली होती है और गर्दन की हड्डिया जलने के बाद जलता हुआ सिर लुड़क जाता है डू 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 तो मैं ही उसे डंडी से उठा कर वापस रखता था और इंतजार करता था भूत कहां है? वो आता ही नहीं था कई कई महीनों तक मैं वहाँ बैठा कोई भूत नहीं आया किसी ने कहा तुम इमली के पेड़ में कील ठोको वो आएगा मैं पेड में बार-बार कीले ठोकता रहा कोई नहीं आया किसी ने कहा इस घर में भूत रहता है तो मैंने मालिक से कहा प्लीज मुझे जाने दीजे, मैं वहाँ सो कर देखना चाहता हूँ कि भूत आता है या नहीं, कुछ नहीं हुआ, फिर मैं इस आदमी के पास गया, और जब उसने साफ कहा कि वो इस बोतल में है, तो मैं वो बोतल चुराना चाहता था, लेकिन वो अपनी बोतलों को बहुत सम अंडा रख दिया, फिर उसने कई चीजें करी और फूफ, उसने ताली बजाई और सभी पांचों अंडे फूट गए, ठीक, मेरी आखों के सामने, तो मैंने सोचा कुछ तो है, मुझे नहीं पता कि ये भूत है या कुछ और, जो भी हो, पर वो उन पांच अंडों के पास नहीं गया था, उसने दूर से और पांचों अंडे फूट गए, तब ये मुझ पर असर कर रहा था, और फिर मैं अपने घर के पिछवाडे में पहुचा और यहां वहां देख रहा था, तब मैंने देखा, अमरूद के पेड़ से फल लटक रहे हैं, अमरूद, मैंने एक अ अमरूद गिर गया, मैं चौक गया, क्या, मैंने ये बार-बार किया, हर बार अमरूद गिरा, तब मैं अपने दोस्तों को लाया, अरे बेवकूफों ये देखो, अमरूद गिरा, उन्होंने कहा, क्या, एक बार नहीं, पांच, दस बार मैंने किया, तो ये कोई संयोग नहीं था, लेकिन फिर, ये सब करने के लगभग तीन दिनों में, एक अरूची जो मैंने जीवन में कभी अनुभव नहीं की, क्योंकि मैं कभी उन दायरों में नहीं गया हूं, एक तरह की अरूची मेरे पूरे शरीर में भर गई, मैं समझ गया कि मैंने कोई बहुत बुनियादी गलती की है, मैंने खुद से कहा, फिर कभी नहीं, अगर तुम्हें अमरूद चाहिए, तो पेड़ पर चड़ कर तोड़ो, जीवन में कुछ चाहिए, तो मेहन करके हासिल करो, ऐसी चीज़ें हम फिर कभी नहीं करेंगे, मुझे एहसास हुआ कि अपनी उर्जा के वैसे इस्तमाल में कोई बुनियादी गलती है, तो भूत क्या होता है, आप सभी शरीर धारी भूत है, जो घूम रहे हैं, बैठे हैं, हर कोई, आप शरीर वाले भूत है लेकिन अचानक किसी ने अपना शरीर खो दिया, और आप सोचते हैं कि वे भेंकर हैं, क्यों, वे आपकी ही तरह हैं, वे बस शरीर खो चुके हैं, क्या ये सच है, कि आपने शरीर को कुछ समय में इकठा किया है, मान लीजिए, आप बहुत ज़ादा खाने लगे, और आप कारिकरम में आये या कुछ और किया, और धीरे-धीरे आप घट कर अपने साइज के आधे रह गये, तो क्या इसका मतलब ये है कि आपका आधा इससा भूत बन गया, हलो, तो किसी ने अगर अपना शरीर खो दिया, धरती से 50-60 किलो उठा कर हमने जो ये शरीर बनाया है, सिर्फ इसलिए कि किसी ने अपना शरीर खो दिया है, वो कोई बुरी चीज हो गया है, कोई डरावनी या भयानक चीज, ये जीवन को देखने का एक बहुत असामान्य तरीका है, जीवन की प्रकृती ऐसी है कि चाहे, देखिए, अभी आप इस बात पर गौर कीजिए, बु तो अगर आप सांस ले रहे हैं, मान लिजे कि ये एक बिल्डिंग की तरह होता, अभी हम इस आंगन जैसी जगे पर हैं, तो आपकी सांसे यहां मौजूद जीवन है, आप इसको हवा कह सकते हैं, लेकिन असल में ये जीवन है, क्योंकि अगर मैं इसे हटा लूँ, तो ये चला जाएगा, हाँ, आपका जीवन चला जाएगा, सिर्फ इसी लेंदेन के कारण जीवन चल रहा है, है न, तो ये बस हवा या ऑक्सिजन या इसकी उसकी बात नहीं है, ये एक जीवित ब्रह्मांड है, आप एक छोटे बुल्बुले की तरह हैं, आपने थोड़ा सा मेरा उतना बड़ा था, मान लीजे, हम उन्हें देख रहे थे, ओ, ये मेरा बुल्बुला है, वो तुम्हारा बुल्बुला है, फिर वो फूट गए, जब वे फटे, तो आप ये नहीं कहते, ये मेरी हवा है, वो तुम्हारी हवा है, है न, ये भी बिल्कुल वैसा ही है, ये बस बुलबुला है, आपने इसमें थोड़ा जीवन कैद कर लिया है, और ये एक खास तरीके से काम कर रहा है, जब ये बुलबुला फटता है, तब मेरा जीवन और आपका जीवन जैसी कोई चीज नहीं होती, हो सकता है कि आप पूरा बुलबुला ना फोड़े, आप फिर आप शरीर वाले भूत हैं